हेलो स्टूडेंट्स, हमारा आज का टॉपिक है reproduction in Equisetum. Students, Equisetum Part-III में आज हम बात करेंगे EQUISETUM की बीजाणुद्भिद अवस्था या स्पोरोफिटिक स्टेज में जनन या रिप्रोडक्शन किस प्रकार से होता है। Reproduction in Equisetum. Equisetum reproduces vegetatively and by means of spores. EQUISETUM की बीजाणुद्भिद अवस्था में दो प्रकार का जनन देखने को मिलता है। पहला है Vegetative Reproduction और दूसरा बाय स्पोर्स मीन्स बीजाणुओं के द्वारा जनन। आइए सबसे पहले हम बात करते हैं Vegetative Reproduction या कायिक जनन के बारे में। The subterranean rhizomes of some species like Equisetum telmateia or Equisetum arvense form tubers, which on separation from the parent plant germinate to produce new sporophytic plant. Uh, कुछ जो स्पीशीज़ हैं EQUISETUM की, जैसे कि EQUISETUM टेलमेशिया और EQUISETUM आर्वेंस, इनके अंदर जो राइजोम होता है उनमें कुछ ट्यूबर्स बनते हैं। ट्यूबर्स मीन्स, अ, जो, अ, इर्रेगुलर ग्रोथ के द्वारा जो बड्स बन जाती हैं, कुछ फूले हुए भाग बन जाते हैं जिसे हम, अ, ट्यूबर्स कहते हैं। ये ट्यूबर्स जब पेरेंट प्लांट से यानी कि जो मातृ पौधा है उससे अलग हो जाते हैं, उसके बाद जर्मिनेट करने पर एक, अ, स्पोरोफिटिक प्लांट को जन्म देते हैं। The tubers develop due to irregular growth of some buds at the nodes of the rhizome. जैसा कि हमने, अ, EQUISETUM की एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी में पढ़ा था कि EQUISETUM का प्लांट, अ, पर्व और पर्व संधियों मीन्स नोड्स और इंटरनोड्स में विभाजित होता है। तो जो नोड्स का पोर्शन है मीन्स पर्व संधि वाला भाग है राइजोम का, वहाँ पर कुछ इर्रेगुलर ग्रोथ की बड्स बन जाती हैं, मीन्स कुछ फूले हुए भाग बन जाते हैं जिनको हम ट्यूबर्स कहते हैं। ये ट्यूबर्स आप इस डायग्राम में क्लियरली देख सकते हैं। ये जो ब्राउन कलर के राउंड शेप के ट्यूबर्स देख रहे हैं, ये राइजोम के नोड यानी कि पर्व संधि के स्थानों पर बनते हैं और जब ये, अ, नोड्स अपने, अ, नोड्स या ट्यूबर्स प्लांट से अलग हो जाते हैं तब ये, अ, डेवलप करके यानी कि जर्मिनेट कर जाते हैं और जड़ तना पत्ती में विभाजित होकर के नए EQUISETUM के प्लांट को जन्म देते हैं। तो इस तरीके से हमारे EQUISETUM की स्पोरोफिटिक स्टेज में कायिक जनन या Vegetative Reproduction देखने को मिलता है और Vegetative Reproduction में किसी भी प्रकार से अर्धसूत्री विभाजन या मेयोटिक डिवीजन नहीं होता है।
दूसरा रिप्रोडक्शन का टाइप है स्पोर्स या बीजाणु। ये हमारे EQUISETUM में जनन या रिप्रोडक्शन का मुख्य तरीका है। Spores are produce within the sporangia. EQUISETUM में बीजाणुधानियों के अंदर बीजाणु या स्पोर्स का निर्माण होता है। The sporangia are borne on the sporangiophore और जो बीजाणुधानियाँ हैं यानी कि स्पोरेंजिया हैं वो बीजा स्पोरेंजियोफोर पर बीजाणुधानी धर पर लगे हुए होते हैं। Which are aggregated into a compact structure termed strobilus और कोन और स्पोरेंजिफेरस स्पाइक। जो भी बीजाणुधानियाँ हैं वो एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर के रूप में पास पास सिचुएटेड होती है जिसे हम कोन या स्ट्रोबिलस कहते हैं। जैसा कि हम इस डायग्राम के अंदर देख सकते हैं ये EQUISETUM का एक कोन है। इसमें बहुत सारी बीजाणुधानियाँ जो हम ये देख रहे हैं बहुत सारी छोटी-छोटी ये बीजाणुधानियाँ हैं, इनके अंदर बहुत सारे स्पोर्स सिचुएटेड हैं। ये बीजाणुधानियाँ हमेशा किसी भी जो ब्रांच है उसकी टिप पर लगी हुई होती हैं और ये सारी बीजाणुधानियाँ कॉम्पैक्टली अरेंज होती हैं और इस तरीके से कोन लाइक स्ट्रक्चर बनाती हैं जिसे हम कोन या स्ट्रोबिलस कहते हैं। स्ट्रोबिलस और cone. The strobilus are terminal in position. Normally किसी भी EQUISETUM के प्लांट में जो कोन बनता है या स्ट्रोबिलस बनता है वो टर्मिनल पोजीशन पे होता है, जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं सबसे टॉप पर लगा हुआ है। And are generally borne terminally on the chlorophyllous vegetative shoot. यहाँ पर हम देख सकते हैं ये एक वेजिटेटिव शूट है, मीन्स जहाँ पर पत्तियाँ भी हैं और दूसरी ब्रांचेस भी हैं। तो ये जो हमारा कोन है वो वेजिटेटिव ब्रांच या वेजिटेटिव शूट के सबसे ऊपर की ओर एपिकल पोर्शन पर सिचुएटेड होता है। However, they may be borne terminally on a strictly non-chlorophyllous axis, जैसा कि EQUISETUM आर्वेंस में हम देख सकते हैं। EQUISETUM आर्वेंस की प्रजाति में दो प्रकार की ब्रांचेस हम देख सकते हैं। एक होती है वेजिटेटिव ब्रांच, यानी कि जिसमें पत्तियां हैं और उनमें सिर्फ कायिक वृद्धि होती है, रिप्रोडक्शन का काम नहीं होता है। दूसरी जो ब्रांचेस हैं जो रिप्रोडक्टिव या फर्टाइल ब्रांचेस कहलाती हैं, सिर्फ उनके टिप पर हम ये कोन या स्ट्रोबिलस देख सकते हैं। तो आर्वेंस में दो प्रकार की ब्रांचेस हुई।
नॉन फर्टाइल और फर्टाइल ब्रांचेस। जो नॉन फर्टाइल ब्रांचेस हैं वो क्लोरोफिलस हैं, वेजिटेटिव शूट्स हैं, यहाँ पर कोन नहीं होते हैं। और जो फर्टाइल ब्रांचेस हैं जो ब्राउन कलर की होती हैं और नॉन क्लोरोफिलस होती हैं, मीन्स ये प्रकाश संश्लेषण का काम नहीं करती और इनका मुख्य काम रिप्रोडक्शन का है। ऐसी नॉन क्लोरोफिलस जो ब्रांचेस हैं उनके टिप पर हम कोन देख सकते हैं। The strobilus is composed of an axis. अब अगर हम एक स्ट्रोबिलस या कोन की बात करें, जैसा कि हम इस डायग्राम में देख सकते हैं, एक ब्रांच है, उसके टिप पर ये इस प्रकार से स्ट्रोबिलस या कोन लगा हुआ है। तो इस कोन के अगर इंटरनल स्ट्रक्चर को स्टडी करना हो तो हम इसका टीएस या एलएस देख सकते हैं। The strobilus is composed of an axis with whorls of sporangiophores. ये जो हमारा कोन है इसके मध्य में एक एक्सिस होता है। यहाँ पर हम देख सकते हैं ये एक एक्सिस है और इस एक्सिस के चारों ओर स्पोरेंजियोफोर लगे हुए हैं। On the under surface of the sporangiophore disc five to ten elongated cylindrical hanging sporangia are borne near the periphery in a ring. अब अगर इसका हम टी एस या एल एस देखें, देखते हैं कि सबसे सेंटर में एक्सिस है और उसके चारों ओर स्पोरेंजियोफोर डिस्क की पाँच या दस इलोंगेटेड जो हमारे स्पोरेंजियोफोर हैं वो लगे हुए हैं। जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं कि बहुत सारे स्पोरेंजियम यहाँ पर लगे हुए हैं। Near the periphery in a ring sporangium है और इसके चारों ओर स्पोरेंजियम के अंदर बहुत सारे स्पोरेंजियम फोर के अंदर बहुत सारे स्पोरेंजियम लगे हुए हैं और सेंटर में एक एक्सिस है। The flattened tips of the sporangiophore fit closely together which provide protection to the developing sporangia. अब ये जो पेल्टेड डिस्क हम देख रहे हैं आ, हमारे कोन में, ये बहुत ही पास पास सिचुएटेड होती है, कॉम्पैक्टली अरेंज होते हैं, जो कि डेवलपिंग स्पोरेंजिया को प्रोटेक्शन प्रदान करते हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये जो पेल्टेड डिस्क हैं वो एक दूसरे के बिल्कुल पास पास हैं, तो एक बाहर की ओर कवरिंग बना देती है, एक प्रोटेक्टिंग लेयर का काम करती हैं और अंदर जो स्पोरेंजिया हैं जो हैंगिंग पोजीशन में हैं, लटके हुए हैं, ये स्पोरेंजिया को सुरक्षित रखती हैं या प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती हैं।
The axis bears a ring like outgrowth so called annulus immediately below the whorls of sporangiophores. अब ये जो स्पोरेंजियोफोर का चक्र होता है उसकी जस्ट नीचे हम एक ग्रीन कलर की आउटग्रोथ देखते हैं जिसे हम एनुलस कहते हैं, और इस एनुलस का मुख्य काम होता है हमारे स्पोरेंजियोफोर का protection, which provide additional protection during early development. और जब बीजाणुधानी का विकास हो रहा होता है उस दौरान ये एनुलस हमारे बीजाणुधानियों की प्रोटेक्शन का काम करती है। तो इस प्रकार से हमारे EQUISETUM में एक कोन के अंदर मेन एक्सिस है और उसके चारों ओर एक रिंग के रूप में बहुत सारे स्पोरेंजियम लगे रहते हैं और इस स्पोरेंजियम में नीचे की ओर लटके हुए मीन्स इस तरीके से हैंगिंग कंडीशन में बहुत सारी बीजाणुधानियाँ लगी हुई होती हैं। Development of sporangium. अभी तक हमने बात की स्पोरेंजियम की संरचना के बारे में कि किस प्रकार से एक कोन में बहुत सारी बीजाणुधानियाँ लगी हुई हैं। अब हम देखते हैं कि इन स्पोरेंजियम या बीजाणुधानियों का डेवलपमेंट किस प्रकार से होता है। The mode of development of sporangium is eusporangiate type as it is not entirely formed from a single initial. जब किसी भी बीजाणुधानी का विकास एक सिंगल सेल के द्वारा होता है तो उसे हम लेप्टोस्पोरेंजिएट टाइप ऑफ डेवलपमेंट कहते हैं। लेकिन यहाँ पर जो बीजाणुधानियों का विकास है इसमें एक सिंगल इनिशियल सेल्स के अलावा उसके आसपास की जो कोशिकाएं हैं वो भी बीजाणुधानियों के निर्माण में भाग लेती हैं, इसीलिए ये यूस्पोरेंजिएट टाइप ऑफ डेवलपमेंट है। मीन्स एक से ज़्यादा कोशिकाएं हमारे बीजाणुधानियों के विकास में पार्टिसिपेट करती हैं। Superficial cells adjacent to the original initial may also take part in the development of sporangium. अब जो सुपरफिशियल सेल है, सिंगल स्पोरेंजियल इनिशियल हम देख रहे हैं, इस सिंगल इनिशियल सेल के अलावा भी दूसरी सेल्स भी हमारे बीजाणुधानियों के विकास में पार्टिसिपेट करती हैं। Sporangia are initiated in single superficial cell around the rim of the young sporangiophore. और एक बीजाणुधानी धर के जो रिम है उसमें एक सिंगल स्पोरेंजियल इनिशियल सेल से हमारी बीजाणुधानी का विकास शुरू होता है। The periclinal division of the sporangial initial forms an inner and an outer cell. और इस सिंगल सेल के अंदर एक पेरिक्लाइनल डिवीजन या परिधीय विभाजन होता है जिसके परिणाम स्वरूप दो कोशिकाएं बनती हैं, ऊपर की ओर एक आउटर सेल और नीचे की एक inner cell.
The inner cell by further divisions in various planes give rise to sporogenous tissue. अब ये जो अंदर वाली कोशिका है इसके अंदर बहुत सारे डिवीजन होते हैं हर प्लेन में, एंटीक्लाइनल, पेरिक्लाइनल डिवीजन्स। हर प्लेन में जब बहुत सारे विभाजन होते हैं तो इस प्रकार से कुछ कोशिकाओं का समूह बन जाता है जिसे हम स्पोरोजीनस टिश्यू कहते हैं। The outer cell by periclinal and anticlinal divisions give rise to irregular tiers of cells. और जो बाहर वाली कोशिका है इसके अंदर भी एंटीक्लाइनल और पेरिक्लाइनल डिविजन्स भी परिधीय और एंटीक्लाइनल डिविजन्स होते हैं, जिसकी वजह से इसके अंदर भी दो इरेगुलर टीयर्स बन जाते हैं कोशिकाओं के, मीन्स दो परतें बन जाती हैं। The inner tiers of which may transform into sporogenous tissue and the outer tiers become the future sporangial wall cells. और इनमें से अंदर वाली तो स्पोरोजीनस टिश्यू के अंदर कन्वर्ट हो जाती है और जो बाहर की ओर कोशिकाएं हैं वो स्पोरेंजियल वॉल सेल्स बनाती है। मीन्स इन फ्यूचर वो स्पोरेंजियम या बीजाणुधानियों की वॉल बनाने का काम करती हैं। The innermost layer of the sporangial wall differentiates as the tapetum. और स्पोरेंजियल वॉल मीन्स बीजाणुधानी की जो भित्ति है उसके सबसे अंदर की जो लेयर होती है उसे हम टेपिटम कहते हैं। The sporogenous cells separate from each other, round off and eventually transform into spore mother cell. अभी हमने कहा कि जो स्पोरोजीनस टिश्यू बनता है, मीन्स हर प्लेन में जब डिवीजन होता है इनर सेल में तो स्पोरोजीनस टिश्यू का निर्माण होता है। ये स्पोरोजीनस टिश्यू जब सारे डिविजन्स यानी कि सारे समसूत्री विभाजन कंप्लीट हो जाते हैं तो ये कोशिकाएं एक दूसरे से अलग हो जाती हैं, राउंड शेप की हो जाती हैं और इन कोशिकाओं को हम स्पोर मदर सेल कहते हैं। All but the two outermost wall layers disorganize to form periplasmodial fluid. और जो हम स्पोरेंजियल वॉल की बात कर रहे हैं, बीजाणुधानी की भित्तियों की बात कर रहे हैं, इनमें से बाहर वाली दो परतों को छोड़कर अंदर वाली जो जितनी भी परतें हैं वो सारी डिसऑर्गेनाइज हो जाती हैं, मीन्स वॉल लेयर्स उनके बीच में से हट जाती है और ये जो सेल्स हैं वो एक पेरीप्लाज्मोडियल फ्लूइड का निर्माण करती है जो कि डेवलपिंग स्पोर्स को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का काम करती हैं। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स हमने देखा कि स्पोरेंजियल इनिशियल सेल्स हैं कुछ, इसके अंदर एक पेरिक्लाइनल डिवीजन होता है, बाहर की प्राइमरी वॉल सेल बनती है और नीचे की प्राइमरी स्पोरोजीनस सेल। इस स्पोरेंजियल जो ऊपर वाली प्राइमरी वॉल सेल है उससे बीजाणुधानी की भित्तियों का निर्माण होता है और अंदर वाली जो कोशिका है उसमें बहुत सारे डिविजन्स होते हैं हर प्लेन में, जिससे कि स्पोरोजीनस टिश्यू का निर्माण होता है और इन स्पोरोजीनस टिश्यू से स्पोर मदर सेल या बीजाणु मातृ कोशिका का निर्माण होता है। However, not all of the sporogenous cells function as spore mother cells. और जितनी भी हमने बात की थी कि स्पोरोजीनस टिश्यू के अंदर कोशिकाएं हैं उनमें से सारी की सारी बीजाणु मातृ कोशिकाओं में कन्वर्ट नहीं होती हैं। Many of them degenerates to form a multinucleate nourishing substance for the spore mother cells. और ये जो स्पोरोजीनस टिश्यू है इसमें से कुछ जो सेल्स हैं उनकी सेल वॉल डीजनरेट हो जाती है और एक मल्टी न्यूक्लिएट नरिशिंग सब्सटेंस बन जाता है। मीन्स एक जो ग्रोइंग स्पोर्स हैं उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का काम करते हैं। Each spore mother cell undergoes meiotic division यानी कि reductional division and produces spore tetrads. और जो ये स्पोर मदर सेल्स या बीजाणु मातृ कोशिकाएं हैं इनमें अर्धसूत्री विभाजन होता है और एक बीजाणु मातृ कोशिका से चार बीजाणु या एक बीजाणु चतुष्क का निर्माण होता है। All spores in a sporangium are of same size and shape, that is homosporous. EQUISETUM एक समबीजाणुक प्लांट है, इसीलिए इसके अंदर जो भी बीजाणु बनते हैं वो एक जैसे आकार के होते हैं और छोटे होते हैं और साइज और शेप में सेम होते हैं। तो स्टूडेंट्स हमने देखा कि जो हमारा स्पोरेंजियोफोर प्राइमोडिया है इस तरीके से, उसके अंदर स्पोरेंजियल इनिशियल सेल्स हैं। ये स्पोरेंजियल इनिशियल सेल्स के अंदर डिविजन्स होते हैं और डिस्क के दोनों तरफ नीचे की ओर इस तरीके से लटके हुए स्पोरेंजियम या बीजाणु धानियों का निर्माण होता है, जिसमें बाहर की ओर जैकेट लेयर होती है और जो वॉल लेयर्स हैं वो हमारे बीजाणुधानियों का प्रोटेक्शन करती हैं और इस बीजाणुधानी के अंदर बहुत सारे स्पोर टेट्राड्स या स्पोर्स मौजूद होते हैं। Structure of mature sporangium. अब अगर हम एक मैच्योर स्पोरेंजियम या बीजाणुधानी की स्ट्रक्चर की बात करें तो a mature sporangium is an elongated sac like structure attached to the inner side of the pelted disc of the sporangiophore. Means sporangiophore के अंदर जो एक पेल्टेड डिस्क हम इसे कहेंगे, इसके नीचे दोनों तरफ इस तरीके से लटकी हुई बीजाणुधानियाँ सिचुएटेड होती हैं। It is surrounded by a jacket layer which is composed of two layers of cells. इनके चारों ओर प्रोटेक्शन के लिए जैकेट लेयर मौजूद होती है जो कि टू लेयर्स की होती है। The inner layer is generally compressed and the cells of the outer layer have helical thickenings which are involved in sporangial dehiscence. तो यहाँ पर जो बीजाणुधानियाँ हैं, इन बीजाणुधानियों में टू लेयर्स, टू सेल्स की लेयर्स मौजूद होती हैं। अब ये जो जैकेट लेयर है, इसमें से अंदर वाली जो लेयर है वो नॉर्मली कंप्रेस्ड होती है और जो बाहर वाली लेयर है, protective layer means jacket layer, उसके अंदर हेलिकल थिकनिंग्स मौजूद होती है जो कि इन बीजाणुधानियों के डिस्पर्सल या डेहिसेंस में काम में आती हैं। सो, इस प्रकार से स्टूडेंट्स हम इस डायग्राम में देख सकते हैं कि एक जो कोन है इसमें बहुत सारे स्पोरेंजियोफोर है और इसके चारों ओर जो स्पोरेंजियम या बीजाणुधानियाँ हैं वो इस तरीके से पेल्टेड डिस्क के दोनों तरफ लटकी हुई होती हैं। Dehiscence of sporangium. अब अगर हम बात करें हमारे बीजाणुधानियों के विस्फोटन की, जिससे बीजाणु या स्पोर्स अलग हो जाते हैं। At maturity, the strobilar axis elongates. As a result, the sporangiophore become separated and exposed. आ, ये देखिए इस डायग्राम में हम देख सकते हैं किस तरीके से एक जो आ, कोन है उसके अंदर बहुत सारे हमारी बीजाणुधानियाँ लगी हुई हैं। अब ये जो स्पोरेंजियोफोर हैं, अगर इसको हम देखें तो ये एक पेल्टेड डिस्क के रूप में है और इन स्पोरेंजियोफोर में इस तरीके से लटकी हुई बीजाणुधानियाँ या स्पोरेंजिया हम देख सकते हैं। ये पाँच से दस हो सकती हैं एक आ, हमारी बीजाणुधानी के अंदर। यहाँ पर ये जो बीजाणुधानियाँ हैं ये पेल्टेड डिस्क से नीचे की ओर लटकी हुई हैं। अब जब मैच्योर हो जाती है हमारी बीजाणुधानियाँ तो ये एक्सिस इलोंगेट करता है, मीन्स लंबाई में वृद्धि करता है। जब एक्सिस की लंबाई में वृद्धि होती है तो ये जो स्पोरेंजियम हम देख रहे हैं एक जो दूसरे के जो पास पास में हैं, जो इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहे थे, ये इनकी लंबाई बढ़ने से ये भी दूर दूर हो जाते हैं और एक्सपोज हो जाते हैं।
Then the sporangium splits open by a longitudinal line due to the differential hygroscopic response of the wall cells. अभी अभी हमने बात की थी कि जो हमारे स्पोरेंजियल वॉल हैं वो टू लेयर्स की बनी हुई है, इनर वाली अ, अलग है और जो आउटर वाली है इसके अंदर थिकनिंग्स पाई जाती हैं और इनमें जो हाइड्रोस्कोपिक टेंडेंसी है वो अलग-अलग है, जिसकी वजह से हमारी स्पोरेंजियम की वॉल एक लॉन्गिट्यूडनल रूप से स्प्लिट हो जाती है, मीन्स फट जाती है और स्पोर्स बाहर आ जाते हैं। तो इस प्रकार से हमारी जो सेल वॉल है, मतलब वॉल लेयर है, जैकेट लेयर है, जो बीजाणुधानियों को घेरे रहती है, आ, ये बीजाणुधानी की जैकेट लेयर की कोशिकाएँ डेहिसेंस में या स्पोर्स के प्रकीर्णन में सहायता करती है। सो स्टूडेंट्स, आज हमने बात की कि हमारे EQUISETUM के बीजाणुद्भिद पौधे या स्पोरोफाइट में जनन किस प्रकार से होता है। Vegetative Reproduction यानी कि कायिक जनन जो कि ट्यूबर्स के द्वारा होता है, और जो दूसरा रिप्रोडक्शन का तरीका है स्पोर्स का, और इसमें स्पोर्स बीजाणु और बीजाणुधानियों का निर्माण किस प्रकार से होता है और साथ ही साथ इन बीजाणुधानियों से स्पोर्स किस प्रकार से डेहिसेंस होते हैं, ये भी आज के लेक्चर में हमने पढ़ा। So this is all about today's lecture. Thank you.